So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ IMP shares की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहां आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत करेंगे एचएएल के साथ। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की अगर हम बात करें तो स्टॉक हमें 4634 रुपीज़ के अराउंड तक आज हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। और वही अगर बात करें रिटर्न्स की तो जैसे रिटर्न्स हमें चाहिए थे वैसे रिटर्न्स आज हमें मिले नहीं, क्योंकि मार्केट ने एक तरफा रैली आज बताई है। बट एचएएल जो है स्टिल यहाँ पर काफ़ी हद तक स्लो रिटर्न देता हुआ नजर आया, क्योंकि पिछले आप रिकॉर्ड उठा के देख लो, जब जब मार्केट एक तरफा रहा है स्टॉक ने एक रैपिड ग्रोथ बताई है। कोई भी बैड न्यूज़ यहाँ पर स्टॉक में नहीं है, जिस वजह से ये थोड़ा प्रेशर में रहे। यहाँ पर टोटली पॉजिटिव न्यूज़ेस जो है हमें देखने को मिलती है एचएएल में, तो इस पॉइंट का भी आप नोट डाउन करके रखो। और वही अब बात करें तो अभी भी हम कोई न्यूज़ यहाँ पर डिस्कस नहीं करने वाला, हम इसके लेवल से देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम चल रहा है और स्टॉक में आगे क्या स्ट्रैटेजी आपको रखनी चाहिए। तो 35.30 रुपीज़ के अराउंड तक की ही रिटर्न स्टॉक दे पाया है। और लास्ट वन मंथ में अगर आप देखो काफ़ी हद तक फ्लक्चुएशंस नजर आए, काफ़ी हद तक अपसाइड डाउन मोमेंटम जो है स्टॉक में हमने यहाँ पर देखे हैं। बात करेंगे इसके लेवल्स की। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में काफ़ी हद तक अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे। और जो कल चीज़ मैंने डिस्कस की थी कि डाउन साइड की ओर से अगर आप देखोगे तो स्टॉक में काफ़ी हद तक एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। उसी पर्टिकुलर रेंज के अराउंड अगर आप देखो एक सपोर्ट लेता हुआ शेयर नजर आया था। और मैंने एक पॉइंट आपके साथ डिस्कस किया था कि अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है डाउन साइड की ओर तो 4500 का जो लेवल है इस लेवल के अराउंड जाने की कोशिश कर सकता है एचएएल, बट आज ऐसा नहीं हुआ। इसने 4600 के लेवल के अराउंड ही सस्टेन किया और ऊपर जाने की ये कोशिश पूरी तरीके से कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर देखिए इसने कहीं ना कहीं आज एक असेंडिंग टाइप ट्रायंगल बनाने की कोशिश की है और इसी असेंडिंग टाइप ट्रायंगल का ब्रेकआउट दिया है जो कल के लिए आपको कहीं ना कहीं पॉजिटिव रिटर्न दे सकता है। तो यहाँ पर डाउन ऊपर की ओर से बिल्कुल आप देख सकते हो रेजिस्टेंस है स्टॉक में, और डाउन साइड की ओर से अगर आप देखोगे तो स्टॉक में हमें सपोर्ट भी नजर आ जाते हैं। तो इन्हीं अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते अगर आप देखोगे तो स्टॉक ने आज ब्रेकआउट दिया और सस्टेन अभी कर रहा है। और यहाँ पर अगर कल भी ब्रेकआउट हमें मिल जा, सस्टेन करके ऊपर की ओर अगर ये ट्रेड करता है, अपने हाई को ब्रेक करता है, जो आज का हाई है वो कल अगर ब्रेक कर देता है तो स्टॉक में बिल्कुल six four thousand six hundred seven hundred and के अराउंड कब जाने की कोशिश है स्टॉक कर सकता है, सॉरी गाइस। और वही अगर देखिए डाउन साइड की ओर अगर इसने अगेन 4600 का लेवल डाउन साइड की ओर ब्रेक किया तो फॉल आ सकता है। तो ये लेवल इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, 4700 4600 का लेवल हमारे लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये लेवल ही डिसाइड करेंगे कि स्टॉक की आगे की डायरेक्शन क्या होगी, आगे स्टॉक में बढ़त रहने वाली या गिरावट रहने वाली, ये दो रेंज ही यहाँ पर फिक्स करेगी। क्योंकि यहाँ पर अगर हम बात करें 4600 के लेवल की तो इस पर्टिकुलर रेंज पे ये मल्टीपल टाइम जो है सपोर्ट शो कर चुका है। और ऊपर की अगर हम बात करें तो 4700 के लेवल से ऑलरेडी ये गिरावट बता चुका है और काफ़ी टाइम से इसने इसी लेवल के अंडर कंसोलिडेट भी किया था। तो ये लेवल हमारे लिए इसीलिए इंपॉर्टेंट है। अगर डाउन साइड की ओर ब्रेकडाउन रहा तो स्टॉक सीधा 4500 के लेवल के अराउंड जाने की कोशिश करेगा, जहां पर अगर आप देखोगे पहले स्टॉक ने सपोर्ट लिए हुए हैं और ऑलरेडी हमने एक राइजिंग वेज टाइप चैनल के बारे में कल भी डिस्कशन किया था और वहीं पर जहां से एक बड़ा गैप अप हुआ था उसी लेवल से इसने रेजिस्टेंस फेस करके एक फॉल बताया था। अभी अगर देखें तो स्टॉक कहीं ना कहीं इन लेवल्स को टच करने की कोशिश कर सकता है डाउन साइड की ओर, तो ये प्रेशर काफ़ी हद तक इसके ऊपर हमें नज़र आ जाता है। तो इन पॉइंट्स को नोट डाउन करके रखो। ये पॉइंट जो है एचएएल में काफ़ी हद तक IMP है और थोड़े बड़े टाइम फ्रेम पर अगर मैं आपको लेवल्स बताऊँ, जैसे डे वन के टाइम फ्रेम पर अगर मैं आपको लेवल बताऊँ तो डाउन साइड की ओर से भी कुछ इंपॉर्टेंट रेड लाइन है जहां पर एक सपोर्ट शो करने की ये स्टॉक कोशिश कर रहा है। तो ये ट्रेड लाइन है ये वाली, काफ़ी टाइम बाद हम इस ट्रेड लाइन के बारे में डिस्कस कर रहे हैं और वहाँ तक जाने की ये शेयर कोशिश भी कर रहा है। ये काफ़ी हद तक IMP सपोर्ट का काम कर रही है क्योंकि इस पर्टिकुलर रेंज पे जब इसने सपोर्ट लिया था तब एक अच्छी तेजी इसने बताई थी, फिर अगेन सपोर्ट लिया, फिर अगेन एक अच्छी तेजी बताई, फिर अगेन सपोर्ट ले सकता है और काफ़ी बड़े हाई जो है ऑल टाइम हाईज जो है जल्द ही क्रिएट हो सकते हैं। तो ये लेवल हमारे लिए इसीलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बात करें अगर बीईएल की, तो भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड की अगर बात की जाए तो स्टॉक 291.25 रुपीज़ के अराउंड तक की इसने क्लोजिंग दी, 3.20 रुपीज़ के अराउंड तक अगर आप देखो स्टॉक में ग्रोथ है। मॉर्निंग में गैप अप हुआ था, फिर एक गिरावट रही, फिर एक अच्छी ग्रोथ जो स्टॉक ने बतानी स्टार्ट कर दी। फाइव डेज के टाइम फ्रेम पर स्टॉक मॉर्निंग में यहाँ पर अगर देखिए काफ़ी हद तक गिरा, फिर उसके बाद अगेन एक ग्रोथ नजर आ गई। और बीईएल अगर देखिए काफ़ी हद तक पॉजिटिव है क्योंकि इसमें कुछ गुड न्यूज़ भी हमें देखने को मिली थी जिस वजह से स्टॉक आगे बढ़ रहा है। और साथ ही अगर देखिए आने वाले टाइम में स्टॉक में काफ़ी बड़े रिटर्न जो है देखने को हमें मिलने वाला है, क्योंकि बीईएल ही एकलौता ऐसा शेयर हमें अभी देखने को मिलता है जिसमें काफ़ी हद तक एक स्ट्रॉन्ग लेवल्स क्रिएट हुए हैं जो, और यहाँ पर ये स्टॉक अच्छे रिटर्न भी दे सकता है। और कल का दिन इसके लिए काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल अगर देखें तो स्टॉक में एक अच्छे ब्रेकआउट हमें देखने को मिलने वाले हैं। तो डाउन साइड की ओर से बीईएल की अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छा सपोर्ट हमें देखने को मिलता है और अपसाइड की ओर से अगर बात करें तो स्टॉक में एक रेजिस्टेंस, तो इन अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते स्टॉक ने अगर ब्रेकआउट हमें दे दिया तो स्टॉक में काफ़ी बड़ी ग्रोथ जो है देखने को हमें मिल सकती है, काफ़ी अच्छे रिटर्न्स जो है देखने को हमें यहाँ पर मिल सकते हैं। तो इन पॉइंट्स को ध्यान में रखो। तो यहाँ पर मल्टीपल टाइम अगर आप देखोगे तो स्टॉक ने अपसाइड की ओर से रेजिस्टेंस फेस किया है और अभी उसी रेजिस्टेंस के अराउंड ये ट्रेड कर रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये यहाँ पर अगर देखिए काफ़ी हद तक क्रूशियल लेवल जो है स्टॉक में हमें देखने को हमें मिल जाता है। और मैंने एक चीज़ भी कल कही थी कि यहाँ पर अगर देखिए 287 के अब वो सस्टेन कर गया तो स्टॉक में एक रैली पॉसिबल है और एग्जैक्टली वो चीज़ हमें देखने को यहाँ पर मिल भी रही है। और स्टॉक को अगर अभी फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर भी अगर हम देखें तो शेयर काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दे रहा है। जो गैप अप भी हुआ था आज अगर देखिए गैप भी इसने सडन फील किया और धीरे धीरे ऊपर की ओर जा रहा है और कल के लिए एक पॉजिटिव रिटर्न्स जो है सॉरी पॉजिटिव लेवल्स जो है स्टॉक जो है क्रिएट कर रहा है, जिससे हमें काफ़ी अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं। यहाँ पर एक ए स्टॉक भी जो है एक असेंडिंग टाइप ट्रायंगल बना रहा है, जिसके सपोर्ट अगर देखिए कल अगर मिला, स्टॉक ने एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अगर शो किया तो स्टॉक में एक अच्छी ग्रोथ भी नजर आ सकती है। और बिल्कुल यहाँ पर इस असेंडिंग टाइप ट्रायंगल का ब्रेकडाउन रहा तो बिल्कुल नीचे आ सकता है, बट अगर ब्रेकआउट मिला और प्लस 295 के अबो सस्टेन कर गया तो स्टॉक में रेडी रहना, क्योंकि काफ़ी बड़े रिटर्न्स जो है यहाँ पर बी एल हमें देने वाला है। इस पॉइंट को नोट डाउन करके आप रख लो। बात करेंगे Mazagon Dock Ship Builders Limited की, तो यहाँ पर 4308 रुपीज़ के अराउंड स्टॉक ने क्लोजिंग दी। मॉर्निंग में स्टॉक काफ़ी हद तक गिरा, फिर उसके बाद थोड़ी बहुत रिकवरी स्टॉक ने बताई। जैसे मैंने कहा शिपिंग सेक्टर जो है कहीं ना कहीं डाउन जा रहा है। और मझगांव की अगर हम बात करें तो लेवल्स क्या कहते हैं, तो बिल्कुल स्टिल अभी भी ये काफ़ी हद तक अगर देखें स्ट्रगल कर रहा है गाइस, काफ़ी हद तक स्ट्रगल कर रहा है शेयर। अभी भी अगर आप देखोगे डाउन साइड की ओर ही ट्रेड ये कर रहा है, बट यहाँ पर अगर देखिए कुछ पॉइंट से हमें देखने को यहाँ पर मिलते हैं जिनके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। स्टॉक में डाउन साइड की ओर से अगर आप देखो एक सपोर्ट हम कह सकते हो और एक प्रॉपर अगर आप देखोगे तो एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न जो है बनाने की कोशिश ये शेयर कर रहा है। और कल के दिन अगर देखिए 4350 के अबोव सस्टेन करता है तो स्टॉक में एक अच्छी रैली पॉसिबल है, बट अगर रेजिस्टेंस लेके अगर डाउन साइड की ओर आता है तो 2250 के अराउंड अगेन ये आने की कोशिश करेगा। तो ये लेवल हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले है कल के दिन, तो इनके ऊपर आप ध्यान दो। और वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी अगर मैं बताऊँ तो काफ़ी हद तक अगर देखें अपसाइड डाउन मोमेंटम ये शेयर बता रहा है। और वही अगर देखें जो डाउन साइड की ओर से लेवल मैंने बताया है 4200 का लेवल अगर ये डाउन साइड की ओर ब्रेक कर देता है, एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट मिल जाता है, तो स्टॉक 3800 के अराउंड आने की भी कोशिश करेगा। तो ये लेवल जो है काफ़ी हद तक IMP रहेगा, बट अगर कल आपको वेट करना है कि स्टॉक ब्रेकआउट देता है या ब्रेकडाउन देता है, ब्रेकडाउन अगर इसने दे दिया तो स्टॉक में बड़े फॉल आ सकते हैं, बट अगर 4350 के अबव सस्टेन कर गया तो कहीं ना कहीं एक अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं, यानी 4500 के अराउंड 4400 के अराउंड जाने की शेयर कहीं ना कहीं कोशिश कर सकता है। अब बात करें नेक्स्ट स्टॉक की जिसका नाम है GRSE। Garden Reach Ship Builders Limited की बात कर रहे हैं। स्टॉक सत्रह सौ अड़तालीस रुपये पे क्लोजिंग इसने दी, नौ रुपये पंद्रह पैसे के अराउंड अगर देखें गिरावट हमें नजर आ जाती है। और GRSE की अगर हम बात करें तो स्टॉक में कई सारे अपसाइड डाउन मोमेंटम हमने देखे हैं और आज अगर देखें तो कहीं ना कहीं लेवल ब्रेक करता हुआ शेयर नजर आया है और एक head and shoulder type pattern भी जो है हमें इस पर्टिकुलर शेयर में देखने को मिल जाता है। और इस head and shoulder type pattern की अगर हम बात करें तो स्टॉक में अगर हमें ब्रेकडाउन मिल गया, यानी 1720 के नीचे अगर ये सस्टेन कर गया, क्योंकि इस पर्टिकुलर रेंज की अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी टाइम से इसी के अंदर है, आ, सस्ट-, इसी के ऊपर अगर देखें एक सपोर्ट इसने लिए हैं मल्टीपल टाइम्स की अगर हम बात करें तो। और अभी अगर देखें इसने कल के दिन, क्योंकि आप देख सकते हो मल्टीपल टाइम सपोर्ट है आपके सामने, अगर कल के दिन इसने इस पर्टिकुलर लेवल को यानी 1750 के नीचे भी अगर आप ये सस्टेन कर गया 1720 1750, तो ये स्टॉक में फॉल जो है कंटिन्यू हो गए। बट अगर सपोर्ट के साथ ऊपर की ट्रेड लाइन ब्रेक कर देता है तो एक अच्छी रैली भी हमें स्टॉक में नज़र आ सकती है। तो ये जो लेवल्स है इनके ऊपर आपको फोकस करना चाहिए।
ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस कर लिए, तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करो और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो इनका एनालिसिस करो। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन।